मैं सबसे पहले जो कॉंग्रेस पार्टी और तेलंगाना पार्टी के सदस्से जो यहाँ पर इतना शोर मचा रहे ये लोगों को मैं बताना चाहता हूँ कि आप सभी लोग 365 दिन में से 200 दिन और 200 दिन दिल्ली में रहते और ये दिल्ली से संबंदित विशे है ये जो गाव में लोग रहते हैं उनसे संबंदित विशे है जो गरीब लोग हैं उनसे संबंदित विशे है मैं इन सबसे ये निवेदन करना चाहता हूँ ये तेलंगाना पार्टी आपके हाई कोर्ट की बात आप ये दिल्ली के विशे के बाद में रखिएगा मगर दिल्ली में जब गरीब का अद्वी का विशे चल रहा हो जब किसान का विशे चल रहा हो ये जो लोग दिल्ली का पानी पीते हैं जो लोग दिल्ली में सास लेते हैं दिल्ली के विशे में ये दखल देते हैं ये बाट ठीक नहीं है मैडम मैं सभी सदस्यों को दिल्ली की कहानी ये जो विशे आज चल रहा है ये बताना चाहता हूँ अगर ये सदस्यों ने कभी सुना होगा कि 2006 में दिल्ली में सीलिंग शुरू ही थी जब दिल्ली में सारे शौपिंग मॉल बनना शुरू हुए थे तो सुप्रीम कोट ने एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाई थी जिसने दिल्ली में सीलिंग करना शुरू किया सारी शोप्स, सारी कॉलनिया सील होने लग गई उसके बाद में ये दिल्ली का स्पेशल प्रोविजन एक्ट आया मगर आज भी पिछले एक हफते से दिल्ली में सीलिंग चल रही है मैं अपनी सरकार का धन्यवाद करना चाहता हूँ हमारे मंतरी जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आपके इस बिल को एक्सेंट करने की वज़ा से दिल्ली के लोगों को लाब मिलेगा उनको रहत मिलेगी और सीलिंग की कारवाई से उनको मुक्ती मिलेगी वो कैसे मिलेगी? दिल्ली में आज अगर एग्रिकल्चर लेंड में अगर हॉस्पिटल बना है अगर स्कूल बना है अगर फामाउस बना है और अगर सरकार कहती है कि वो इलीगल है तो ये आदमियों की कोई गलती नहीं है जिनके वो घर है मकान है ये सरकार की गलती रही आज तक जो दिल्ली में 15 साल कांगरेस की सरकार रही ये उसकी गलती रही कि वो आज तक कोई कादून नहीं बना पाई कि दिल्ली में 70 लाख लोग जो 1700 कॉलनी में रहते हैं आज भी उन और अगर किसी भी सदस्य का अगर बीपी बढ़ गया तो उसके जिम्मेदार ये लोग होंगे इन पर कानूनी कारवाई होनी चाहिए इन से बोली है मुझे सुनाई दे रहा है आप मैडम आज दिल्ली में जो सरकार चल रही है मुझे बहुती दुख के साथ ये बोलना पड़ रहा है कि आज उस सरकार को सवा तीन साल दिल्ली में हो गए आमादमी पार्टी की सरकार को और वो गरीब लोगों का वोट लेकर उनको सपने दिखाकर यहां तक गब्दी पर पहुँचे मगर सवा तीन साल में दिल्ली में एक भी कोलनी पास नहीं हुई दिल्ली में एक भी गाउ का लाई डोरा नहीं बड़ा दिल्ली में एक भी जुकी वाले को मकान नहीं मिला इसका जिम्यदार कौन है इसका जिम्यदार दिल्ली की सरकार है अगर आज कल छथरपूर एडिया में सीलिंग हुई दो दिन पेहले डिफेंस कॉलनी के मार्केट में सीलिंग हुई सारे दिल्ली में लोग डर रहे हैं वो सो नहीं पा रहे उनको लगता है कि कल मेरा नंबर आएगा कल मेरी दुकान की सीलिंग हो जाएगी मैं मंतरी जी से ये कहना चाहता हूँ कि इस कानून को पास कराके और दिल्ली में अनुथरा इस कॉलनी के लिए गाउं का लाल डोरा बढ़ाने के लिए जुकी जोपड़ियों को मकान दिलाने के लिए वो सभी को हम इस बिल में इंकल्यूट करें उनको रहत दें उनके लिए पॉलिसी बनाएं कोई दिल्ली में अनुत्राइस कॉल्णी की पॉलिसी नहीं है, मैं मंतरी जी का धन्यवाद करना चाहता हूँ मैडम, 2007 में जब कॉंग्रेस की सरकार दिल्ली में थी, इन्होंने अनुत्राइस कोल्णी के लिए प्रोविजिन सर्टिफिकेट बाटे की कॉलनियों को पास करे वहाबे विकास करे उनको पानी दे उनको बिजली दे उनको सड़क दे उनको बागा सीवर दे बगर दिल्ली सरकार इसमें फेल हो गई आज दिल्ली सरकार की नकामी से दिल्ली में सीलिंग की एक तलवार लोगों के उपर लटकी हुई है मैं कल आपने सुना होगा आज अकबारों में पढ़ा होगा कि दिल्ली में पानी का तीस परतिशत दाम बढ़ गया वो कॉलनिया तो पास नहीं कर पाई कॉलनियों को सुवीदा गरीबों को सुवीदा नहीं दे पाई मगर पानी का बिल उन्होंने 30% बढ़ा दिया और पूरे देश में बोलते हैं कि हम दिल्ली को मुफ्त में पानी देते हैं ये जुटी सरकार दिल्ली में खाम कर रही है मैं भारास सरकार का हमारे मंत्री जी उनका धन्यवाद करना चाहता हूँ कि 31 दिसंबर को जो ये एक्ट एक्सपायर हो रहा था उन्होंने इसको बढ़ा कर एक जनवरी 2020 तक दिल्ली को एक सुरक्षित बहुल देने का प्रयास किया है उसके लिए मैं इनकी प्रशंद सा करता हूँ यही करन जब हमारे हमारी सरकार बनी थी दिल्ली में प्रेजिरेंट प्रूल था वेंके नैडू जी दिल्ली के देश के शेरी विकास मंत्री थे 2014 में वो ये बिल लेके आये थे पहले बार उन्होंने 2014 में जब बिल लाए थे उन्होंने पूरी दिल्ली को सुरक्षित किया था कि 2014 तक जो भी अनुथरे इस कॉलनी में कंस्रक्षन है जो भी गा आप दिल्ली सरकार को बुलाईए आप M.C.D. को बुलाईए आप D.D.A. को बुलाईए हम कब तक ये तारीक बढ़ाते रहेंगे 2006 से लगातार आज 2017-11 साल हमेशा तारीक बढ़ती जा रही है कोई पॉलसी नहीं बन रही मैं सदन को पताना चाहता हूँ आज दिल्ली का एक पास नहीं करा सकते हैं तो अगर वो नक्षा पास नहीं करा पाते हैं अगर कानून की कोई ऐसी पॉलसी नहीं है तो वो अपना मकान बनाते हैं जब मकान बनाते हैं तो वहाँ पे सरकारी लोग आते हैं वो उनको पैसा देते हैं वो सरकारी अधिकारी उनसे पैसा लेके जा ह्अँ तो गरीब अद्मी ये सरकार की नंदाना पड़ता है और हमारी प्लिसी ना होने की वजह से सुप्रीम कोड की कमेटी जाकर वहां पे सिलिंग कर देती है ये ठीक बात नहीं है ये गरीब आदमी के साथ में नाइनसाफी है मैं मंतरीजी से कहना चाहता हूँ 2011 के एक्ट में क्लोस 2 के सेक्शन 4 में यह कहाए है कि इन रिस्पेक्ट ऑफ और अधर एरिया विदिन दा नेशनल केपिटल टेरिट्री अब डेली मैं मंतरीजी से यह दर्खास करना चाहता हूँ कि वो उस तारीक को वो आठ फरवरी 2007 की तारीक को बढ़ा कर वो भी 2014 तक अगर कर दे को उनकी बड़ी महरबानी होगी दूसरा मैं उनसे दर्खास करना चाहता हूँ कि वो जो अनोथ्राइस कॉलनी की डेट हमने 2014 रखी थी कि 2014 तक जो भी मकान बने हैं उनको थोड़ा नहीं जाएगा तो वो इसी एक्ट में एक अमेंडमेंट करते हुए उस कट अफ डेट को अगर 2017 कर दे ताकि अनोथ्राइस कॉलनी में और गाव में जो गोडाउन बने हैं जो मकान बने हैं जो स्कूल बने हैं जो डिस्पेंसरी बनी हैं उनको वो तोड़ने से बच जाएं ये मैं मंतरी ज प्रोग और यापरसदन का समय खराब करने के लिए और दिल्ली को बर्बाद करने के लिए और ये तिलंगाना पर्टी को भी में कहना चाहता हूं आपका हाइक कौट को विशेया आएगा तो हम भी आपको बोलने नहीं देंगे यह मैं आपको बताना चाहताूं पहुत कर दो